hello namaskar doston, swagat hai aapka hamare चैनल Kisan dairy farm mein. Doston is video में बात करेंगे नाबार्ड पशुपालन लोन योजना क्या है, नाबार्ड से पशुपालन के लिए सब्सिडी लोन कैसे लें, कैसे डेयरी फार्म शुरू कर सकते हैं आप नाबार्ड डेयरी लोन लेकर, और किस प्रकार से आप बिना गारंटी भी इसमें लोन ले सकते हैं और गारंटी बेस पे भी लोन ले सकते हैं बैंक से भी, और नाबार्ड द्वारा अप्लाई भी कर सकते हैं आप। पूरी जानकारी इस video में देंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहले आपको बता दें कि जब आप गाय भैंस पर लोन लेते हैं तो आपको क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए। इसके लिए पहले दस्तावेज जो होते हैं, पशुपालक का जो आधार कार्ड होता है वो चाहिए होगा। इसमें ये जैसे ये लोन है, इसमें जो बड़े लेवल का बारह दस लाख का तक का लोन लेते हैं आप, तो उसमें अलग से प्रोजेक्ट रिपोर्ट, ज़मीन की फर्द वो भी चाहिए होती है। लेकिन ये नॉर्मली जो गाय भैंस का लोन होता है नाबार्ड से लेते हैं या किसी बैंक से, तो ये वो डॉक्यूमेंट है जिसकी ज़रूरत आपको पड़ेगी। पशुपालक का पैन कार्ड भी चाहिए होगा, बैंक की पासबुक फोटोकॉपी चाहिए होगी आपको, पशुपालक मोबाइल नंबर चाहिए होगा, पशु का हेल्थ सर्टिफिकेट चाहिए होगा जो आपके पशु केंद्र में डॉक्टर बना के देगा। इसके बाद में आपको जो पशु का बीमा होता है, पशु का इंश्योरेंस होता है, वो आपको चाहिए होगा। ठीक है, तो ये इस प्रकार से आपको ये डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे जो पशु चिकित्सा केंद्र में बनते हैं, ये जो बीमा होता है। इसके बाद में आप बड़े लेवल पे अगर लोन लेते हैं तो इसमें प्रोजेक्ट रिपोर्ट होती है वो आपको चाहिए होगी, और ज़मीन की फर्द जो रजिस्ट्री भी मांग सकता है बैंक या नाबार्ड, ये सब आपको नाबार्ड में जमा कराना होता है। प्रोजेक्ट रिपोर्ट हो गया ये, और जो पशु चिकित्सा प्रमाण पत्र होता है वो भी आपको इसमें चाहिए होगा। तो आगे जानकारी देंगे कि कहाँ से किस प्रकार आप बनवा सकते हैं प्रोजेक्ट रिपोर्ट भी। उसके लिए हम आपको बता दें कि सब्सिडी का किस तरह से क्या रहता है, इसमें पूरा भुगतान आपको पूरी जानकारी इस video में देंगे। नाबार्ड पशुपालन ऋण एक खास योजना है दोस्तों पशुपालक भाई, जो उन लोगों के लिए है जो पशुपालन का व्यवसाय शुरू या बढ़ाना चाहते हैं, जिनके पास पहले से कर रखा है या बढ़ाना चाहते हैं। यह ऋण नाबार्ड के तहत मिलता है और ऋण की राशि आपकी आवश्यकताओं के हिसाब से मिलती है। हम यहाँ इस ऋण के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि नाबार्ड पशुपालन ऋण आपकी पशुपालन के लक्ष्यों को पूरा करने में किस प्रकार से मदद करता है। नाबार्ड पशुपालन सब्सिडी के अंतर्गत आपको तीन लाख तीस हजार रुपये तक की सब्सिडी मिल सकती है। इस योजना में अनुसूचित जाति को चार लाख चालीस हजार रुपये तक की सब्सिडी उपलब्ध कराई जाती है। यह योजना बैंक द्वारा शुरू की जाएगी गई है और आवेदकों को 25% अपने द्वारा भुगतान करना होगा। तो इसमें बता दें कि इस योजना के अंतर्गत आप दूध उत्पादन की प्रोसेसिंग के लिए उपकरण खरीद सकते हैं। अगर आप उस मशीन मतलब वो मशीनें खरीदते हैं तो उनका खर्चा तेरह लाख बीस हज़ार रुपये तक का खर्चा लग सकता है आपको, और आपको 25% तक के मतलब तीन लाख तीस हज़ार रुपये तक की कैपिटल सब्सिडी भी मिलेगी। नाबार्ड पशुपालन लोन के तहत 12 लाख तक का लोन का ऋण उठाया जा सकता है, मतलब लोन लिया जा सकता है, जिसमें 50% तक की भी सब्सिडी हो सकती है। वो अलग अलग स्टेट में अलग अलग स्कीम के तहत कार्य करती है, सब्सिडी किस प्रकार से दी जाती है। यह एक महत्वपूर्ण कदम है जो पशुपालन को बढ़ावा देने के लिए उठाया गया है ताकि डेयरी उद्योग को गति मिल सके। नाबार्ड पशुपालन लोन दो तरह के प्राप्त हो सकते हैं, जैसे पशु क्रय ऋण, यह ऋण पशुओं की खरीद के लिए होता है। डेयरी फार्मिंग के ऋण, यह ऋण डेयरी फार्मिंग के लिए जरूरी सामग्री और उपकरण खरीदने के लिए होता है। नाबार्ड की पशुपालन ऋण योजना में आपको साढ़े छः परसेंट से नौ परसेंट ब्याज दर से लोन मिलता है। आपको ऋण की वापसी करनी होती है जिसमें अवधि दस वर्ष की होती है और एस सी एस टी जाति के लोगों को साढ़े तैंतीस परसेंट तक सब्सिडी और अन्य जाति के लोगों को पच्चीस परसेंट तक सब्सिडी मिलती है। दोस्तों, यह योजना उन लोगों के लिए है जो गांव में रहते हैं और जो जॉब्स की तलाश में, इसका मुख्य उद्देश्य उन्हें रोजगार मिले। यह योजना एक महत्वपूर्ण उद्देश्य से डेयरी उद्योग को बढ़ावा देने के लिए शुरू की गई है। नाबार्ड पशुपालन की ब्याज दर में कमी करके किसानों को ऋण दिया जाता है। यह ऋण दस साल में वापस करना होता है। इस योजना पर सब्सिडी भी प्रदान की जाती है, हमने बता दिया। एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए? भारत का नागरिक होना चाहिए, आप गांव में निवास करना होना चाहिए, आपके पास जमीन होनी चाहिए, डेयरी फार्मिंग के लिए आवश्यक भूमि संसाधन होने चाहिए, पानी बिजली जैसे सब कुछ, जमीन आपका मतलब जो डेयरी फार्म शेड बना रहे हो सब चाहिए, चारे के लिए उपजाऊ जमीन चाहिए। अगर आप इस योजना के अंतर्गत मशीन खरीदते हैं तो जिसकी कीमत मतलब साढ़े तेरह लाख के आसपास है, तो उसमें पच्चीस परसेंट सब्सिडी आपको मतलब तीन लाख तीस हज़ार रुपये तक कैपिटल सब्सिडी मिलती है। तो नाबार्ड से आप लोन किस प्रकार ले सकते हैं? सबसे पहले यह तय करें कि आप किस तरह का डेयरी फार्म खोलना चाहते हैं। आपके ज़िले में नाबार्ड ऑफिस में जाना होगा, वहाँ पे डेयरी फार्म की शुरुआत करने के लिए मदद मिलेगी। यदि आप छोटा डेयरी फार्म खोलना चाहते हैं तो आप नज़दीकी बैंक में भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बैंक में आपको सब्सिडी फार्म भरकर लोन के लिए आवेदन करना है। यदि आपके लोन की राशि अधिक है तो आपको नाबार्ड में प्रोजेक्ट रिपोर्ट जमा करानी होती है। तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट में हम बता दें आपको, प्रोजेक्ट रिपोर्ट में दोस्तों आपकी एक साल का ब्यौरा होना चाहिए कम से कम, जैसे कि आप कितना दूध उत्पादन करेंगे, कितने पशु हैं, क्या प्रोडक्ट बना रहे हैं या दूध सेल कर रहे हैं, कितनी कमाई होती है और कितना खर्च होता है, खर्च होने के बाद में कितनी आपका मतलब बेनिफिट रहता है इसमें और क्या मतलब आपका कितना टर्नओवर है। तो इस तरह की जानकारी आपकी प्रोजेक्ट रिपोर्ट में होती है। ये प्रोजेक्ट रिपोर्ट आप किसी सीए से या अगर आप खुद को नॉलेज है तो आप ऑनलाइन मतलब इंटरनेट मतलब लैपटॉप पे या कंप्यूटर पे बना सकते हैं। यह आप तहसील में या सीए से बनवा सकते हैं। इसके बाद ज़मीन की फर्द होती है, रजिस्ट्री भी आपके पास मांग सकता है बैंक के। नाबार्ड के तहत आप लोन लेते हैं तो बड़े लेवल पे दस बारह लाख का, तो इस प्रकार से आप लोन के लिए आवेदन कर सकते हैं। बारह लाख रुपए तक का लोन आप आसानी से ले सकते हैं। बड़े लेवल के लिए आपकी बड़ी मतलब गारंटी चाहिए होगी, इससे बड़ा लोन लेते हैं तो। तो दोस्तों अगर आपको अधिक जानकारी हो तो नज़दीकी अपने नाबार्ड ऑफिस में या बैंक में जाके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हमसे कुछ जानकारी चाहिए हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।